मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बंपर जीत दर्ज करने के बाद बीजेपी लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। बीजेपी ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए बात किया तो यहाँ पर कई सारी बात की है और इस मामले को लेकर जो है हमारे संवाददाता ने खास बातचीत भी की है। सुनिए आप क्या कुछ कहा।
Chandrabhan Singh Gautam जी को जिलाध्यक्ष बनाया गया है। पाँच साल पूर्व में मलखान सिंह जी भी अध्यक्ष रहे हैं। कैसा उनका कार्यकाल रहा और इनसे क्या उम्मीद रहेगी आपको?
देखिए, निश्चित तौर पे हम आदरणीय मलखान सिंह दाऊ साहब की अगर बात कर लें तो उनके कार्यकाल में भी संगठन ने नई ऊंचाइयों को छुआ है। हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय बी डी शर्मा जी के मार्गदर्शन में जब हम लोगों ने चुनाव लड़ा तो यहाँ पे हम जो जब हम यहाँ पर थे उस समय एक सीट थी और हमने देखा कि जब विधानसभा के चुनाव हुए तो हमने पाँच सीटों में विजय श्री प्राप्त की। चाहे नगर पालिका के चुनाव हो, चाहे जनपद के चुनाव हो, हमने अभूतपूर्व सफलता प्राप्त की। और संगठन, चूंकि भारतीय जनता पार्टी को मैंने हमेशा से कहा है कि भारतीय जनता पार्टी ये दस दिन काम नहीं करती, वो तीन सौ पैंसठ दिन में से तीन सौ पैंसठ दिन काम करती है। और भारतीय जनता पार्टी में भी किसी एक व्यक्ति जाता है, उसकी जगह दूसरा व्यक्ति आता है, ये एक नित्य प्रक्रिया है। उस प्रक्रिया के तहत हमारे आदरणीय मलखान सिंह दाऊ साहब का कार्यकाल पूरा हुआ और हमारे जो देवास के संगठन मंत्री जी थे, जो हमारे वर्तमान में Chhatarpur से प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य आदरणीय Chandrabhan Singh Gautam जी थे, उनका चयन यहाँ पर Chandrabhan Singh Gautam जी का हुआ। तो हम निश्चित तौर पे कह सकते हैं, चूंकि संगठन से जुड़े हुए एक व्यक्ति का और एक सामान्य कर, कर, कर्ता का इतने बड़े पद पर जो चयन होना निश्चित तौर पे पता चलता है, ये केवल और केवल अगर कहीं हो सकता है तो केवल भारतीय जनता पार्टी में हो सकता है। और मुझे पूर्णता विश्वास है कि जो मलखान सिंह दाऊ साहब के नेतृत्व में Chhatarpur में, Chhatarpur जिले में संगठन में नाम रोशन हुआ, उसको नई ऊंचाइयों पर ले जाने का काम हमारे आदरणीय नए जिला अध्यक्ष आदरणीय Chandrabhan Singh Gautam जी करेंगे।
तो ये थे हमारे साथ भाजपा जिला उपाध्यक्ष अशोक दुबे जी, जो कि वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी में काफ़ी सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में पदाधिकारी भी हैं और ये भी कहीं ना कहीं भाजपा जिलाध्यक्ष की दौर में थे। तो वहीं हम बात करते हैं जयराम चतुर्वेदी की, जो कि जिला महामंत्री हैं और पूर्व जिला महामंत्री हैं और ब्रजेश चौरसिया जी, जो कि पूर्व संगठन मंत्री के रूप में कार्य कर रहे कर रहे हैं और करुणेंद्र प्रताप सिंह जो कि कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष हैं, अनुराग सिंह भी पूर्व जिला महामंत्री हैं। यह लोग भारतीय जनता पार्टी के कहीं ना कहीं चर्चा में थे कि जिलाध्यक्ष के दौर में होंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने Chandrabhan Singh Gautam को, जो कि पूर्व संगठन मंत्री भी हैं और वर्तमान में प्रदेश कार्य समिति सदस्य भी हैं, इनको मौका दिया है। INH के लिए विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।